गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमारे आज के क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या होगा अगर हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब जो है वह प्रेजेंट टेंस में है और हमारा जो रिपोर्टेड स्पीच है उसमें मॉडल्स आते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले पहले हम लोग समझ लेते हैं कि मॉडल्स क्या है। यहाँ पे हम कुछ स्टोरी के माध्यम से मॉडल को समझने की कोशिश करेंगे। मान के चलिए एक मैथ्स का टीचर है और वह जो है बोर्ड पे सवाल लिखता है और पूछता है कि यह सवाल को कौन हल कर सकता है। तो उसी में से एक बच्चा बोलता है I can solve the problem, मैं इस सवाल को हल कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए बच्चे की एबिलिटी बताया दिया गया है। अब उसके बाद क्या होता है, टीचर बोलता है ठीक है आओ सवाल को सॉल्व करो। तो क्या बोलेगी, you may solve the problem या फिर you can solve the problem. तो अगर हम बोले you may solve the problem मतलब परमिशन दिया जा रहा है, ठीक है आओ सवाल को हल करो। अब बच्चा है क्या बोलता है, you should give me a chalk, आपको मुझे एक चॉक देनी चाहिए। यहाँ पे किसी भी तरीके का सजेशन या फिर परमिशन मांगा जा रहा है। अब जब बच्चा सॉल्व कर देता है क्वेश्चन को तो क्या बोलता है कि मैम मेरा हो गया। तो अब टीचर क्या बोलती है, you must check the answer, तुम्हें जो है वह अपने आंसर को जरूर चेक करना चाहिए। तो यहाँ पर टीचर क्या कर रही है, एडवाइस दे रही है। अब जब दिन खत्म हो जाता है तो उस लड़के का दोस्त है वह बोल रहा होता है कि तुम्हारे बगल में जो राम जो था वह इस काम को सॉल्व कर सकता था, Ram could have solved the problem, Ram इस सवाल को हल कर सकता था। तो ये क्या हो गया, पास्ट एबिलिटी। तो इस कहानी के माध्यम से हम लोग क्या समझ पा रहे हैं कि मॉडल्स का जो इस्तेमाल जो है वह command, order, request, suggestion, demand, possibility, probability, past ability, इन सब चीज़ों के बारे में बताया जाता है मॉडल्स के थ्रू। साथ ही साथ मॉडल्स के बारे में इस बात को हमें याद रखना है, यह किसी व्यक्ति का मूड बताता है। अगर किसी व्यक्ति का मूड है तो वह किसी से ऑर्डर करेगा या उसे रिक्वेस्ट देगा या फिर उसे सजेशन मांगेगा। हर एक चीज़ जो है वह अपने मूड के अनुसार करता है कोई व्यक्ति। यहाँ पे जो है हमारे मॉडल्स के लिस्ट दिए गए हैं। अब हम समझते हैं कि मॉडल्स का डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में किस तरह का बदलाव होगा। तो अगर मॉडल जो है वो हमारा डायरेक्ट स्पीच में है तो हमारे इनडायरेक्ट स्पीच में मॉडल ही रहेंगे। जैसे will direct speech में है तो इनडायरेक्ट में will he रहेगा। शैल डायरेक्ट स्पीच में है तो इनडायरेक्ट में भी शैल ही रहेगा। वुड डायरेक्ट स्पीच में है तो इनडायरेक्ट में भी वुड he रहेगा। शुड डायरेक्ट स्पीच में तो इनडायरेक्ट में भी शुड ही रहेगा। मे डायरेक्ट स्पीच में तो इनडायरेक्ट में मे ही रहेगा। माइट डायरेक्ट स्पीच में तो इनडायरेक्ट में माइट ही रहेगा। कैन डायरेक्ट स्पीच में तो इनडायरेक्ट में कैन ही रहेगा। कुड डायरेक्ट स्पीच में तो इनडायरेक्ट में कुड ही रहेगा। मस्ट डायरेक्ट स्पीच में है तो इनडायरेक्ट में हमारा मस्ट ही रहेगा। आउट टू अगर डायरेक्ट स्पीच में है तो इनडायरेक्ट में भी हमारा आउट टू ही रहेगा। नीड अगर हमारा डायरेक्ट स्पीच में है तो इनडायरेक्ट में हमारा नीड ही रहेगा। अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल समझेंगे। Ram says to me you should diet. Ram मुझसे कहता है, क्या कहता है कि तुम्हें जो है वह डाइट करना चाहिए। यह हमारा हो गया डायरेक्ट स्पीच। अब इसे डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे बदलेंगे? राम का राम ही हमारा रह जाएगा। सेज टू डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट में टेल्स बदल जाएगा, मी का मी ही रहेगा। उसके बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटेगा। और अब हम ध्यान देंगे रिपोर्टेड स्पीच में। तो हम लोगों ने क्या समझा है कि रिपोर्टेड स्पीच का जो पर्सन जो है, चाहे वो फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो या थर्ड पर्सन हो, वह रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था। तो यू क्या है हमारा सेकंड पर्सन, और हम लोग क्या समझ पा रहे हैं कि सेकंड पर्सन जो है वह ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा। यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, मी। तो मी जो है आई का ऑब्जेक्टिव केस होता है, तो हम मी का यहाँ पे क्या लेंगे, सब्जेक्टिव केस। तो हम लोग क्या देख पाएंगे कि यू जो है वह हमारा डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट में आई में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या है, Ram tells me that I should diet. Next है आई से comma inverted comma we ought to respect our elders. मैं कहता हूँ, क्या कहता हूँ कि हम सब लोगों को अपनों से बड़ों का सम्मान करना चाहिए। यह हमारा हो गया डायरेक्ट स्पीच। अब इसे हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कैसे बदलेंगे? आई का हमारा आई ही रहेगा, से डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट में से ही रहेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटेगा, डायरेक्ट लगेगा। उसके बाद हम लोग यहाँ क्या देख पा रहे हैं, वी। वी क्या है, फर्स्ट पर्सन। तो फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार बदलता है, सब्जेक्ट के अनुसार। तो यहाँ पे जो है वी के जगह हम लोग आई नहीं लेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो आई जो है वह स्पीकर है और वह क्या बोलते हैं कि हम सब लोगों को, मतलब अपने साथ बहुत सारे लोगों के बारे में वह बात कर रहा है। तो वी जो है अगर हमारा डायरेक्ट स्पीच में है तो इनडायरेक्ट में भी हमारा वी ही रह जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, I say that we ought to respect our elders. Next है he says to Radha, वह राधा से कहता है, क्या कहता है, तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में है You must listen to your parents, तुम्हें जो है वो अपने माता पिता की बात को मानना चाहिए। यह हो गया हमारा डायरेक्ट स्पीच में। तो इसे इनडायरेक्ट में कैसे बदलेंगे? ही का ही ही रह जाएगा, सेज टू डायरेक्ट स्पीच में तो इनडायरेक्ट में हमारा टेल्स में बदल जाएगा, राधा का राधा ही रहेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटेगा, फिर उसके बाद जो है हम लोग क्या लगाएंगे, डैट। फिर उसके बाद यहाँ क्या देख पा रहे हैं, यू क्या है, सेकंड पर्सन। और हम लोगों ने सन रूल से क्या समझा है कि सेकंड पर्सन जो है वह हमारे ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, राधा, तो राधा के लिए हम लोग क्या लेंगे, शी। तो हमारा जो यू जो है डायरेक्ट स्पीच में वह इनडायरेक्ट में किसमें बदल जाएगा, शी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, he tells Radha that she must listen to her parents. यहाँ पे देखिए यू का हमारा पॉजिटिव एडजेक्टिव योर होता है, उसी प्रकार से शी का हमारा पॉजिटिव एडजेक्टिव हर होता है। नेक्स्ट है वी से comma inverted comma they may be coming tonight. वे हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं कि वे लोग आज आ रहे होंगे। तो यह हमारा हो गया डायरेक्ट स्पीच। इसे इनडायरेक्ट में कैसे बदलेंगे, वी का वी ही रहेगा, से डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट में भी हमारा से ही रहेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटेगा। फिर उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच में हम लोग क्या देख पा रहे हैं, दे है, और दे क्या होता है, थर्ड पर्सन। तो हमने सन रूल से क्या समझा है कि थर्ड पर्सन में किसी भी तरह का बदलाव नहीं होता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, we say that they may be coming tonight. तो हमारे आज के क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में।